नमस्कर दोस्तों मैं हूँ परदीप स्वागते आपका एक नई वीडियो में दोस्तों अगर आप भी बासी रोटी को फैंक देते हैं तो सबसे पहले इसके फाइदे जान लेना जुरूरी है हेल्थ अक्सपर्स के मताबिक ताजी रोटी से ज़्यादा फाइदे मंद बासी रोटी होती है इसमें काफे ज़्यादा ताकत होती है इसलिए बासी रोटी फैंकने से पहले सो बार सोच लेना चाहिए अफसर गरों में रात की बनी हुई रोटी बच जाती है और फिर इस बासी रोटी को सुबह खाने से लोग कत्राते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि बासी रोटी खाने से सेहत को के सारे फाइदे मिल सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे बासी रोटी खाने के पांच जबरदस्त फाइदों के बारे में और बासी रोटी को खाने का सही तरीका और साथ ही जानेंगे कि बासी रोटी खाने का सही समय क्या है पूरी जानकरी के लिए आप वीडियो के अंतक बने रहे है तो सबसे पहले जानते हैं बासी रोटी खाने के पांच जबरदस्ट फाइदों के बारे में नमबर वन शरीर को देती है ताकत बासी रोटी खाने से शरीर को काफी ज़्यादा ताकत मिलती है इससे तुरंत अनर्जी मिल जाती है इसलिए सुबह नाश्टे में बासी रोटी खाना ज्यादा अच्छा माना जाता है इससे पेट लंबे समय तक भरा रहता है डाइबटीस के मरीजों के लिए इस रोटी के कई फाइदे है बासी रोटी में फाइबर की मातरा ज्यादा होती है जो सेहत के लिए अच्छी मानी जाती है फाइबर ने सिर्फ पाचन को बैतर बनाता है बलकि कबस की समस्या को भी दूर करने का काम करता है इसके अलावा बासी रोटी खाने से पेट फूलने की समस्या और एसडिटी से छुटकारा मिल जाता है नमबर थरी, वजन तेजी से गटाई कईल सर्च में यह पाया गया है कि ताजी रोटी की जगा बासी रोटी में कैलरी कम होती है ऐसा नमी कम होने के कारण होता है इसलिए बासी रोटी को लो काप्स वेट लॉस डाइट में शामिल किया जा सकता है इससे बजन तेजी से कम हो सकता है बासी रोटी में कई न्यूटियंट्स पाए जाते हैं जो मसल्स को स्ट्रॉंग बनाने में मदद कर सकते हैं खास कर जब उसमें पोश्टिक अनाज का इस्तिमार किया जाता है यह वर्काउट करने वानों के लिए बहुत ही अच्छी डाइट माना जाता है इसलिए बासी रोटी के फाइदे मास पिश्यों को मजबूत बनाए रख सकते हैं लंबे समय तक रखे जाने वाले आटे जा अनाज जोगित जवानों के विकास में सहयक होते हैं इसलिए रात बर रखे गई रोटी में काफी प्रिबायोटिक बन जाते हैं जो इम्योन सिस्टम के लिए जबरदस्त माने जाते हैं इसलिए इनका सेवन करना चाहिए साथियों अब हम जानते हैं बासी रोटी खाने का सही समय और तरीका बासी रोटी खाने का सबसे बैतर समय है सुबह का नाश्टा सुबह नाश्टे में बासी रोटी खाने से पेट को इसे पचाने का पूरा समय मिल जाता है जिससे पाचन सही रहता है लंच में भी बासी रोटी खा सकते हैं लेकिन ध्यान रखें कि दो से ज़्यादा रोटी ने खाएं राद के समय बासी रोटी खाने से बचें क्योंकि इसे पचने में ज़्यादा समय नग जाता है और आपकी नीद और पाचल को प्रभावित कर सकता है। बासी रोटी खाने का एक सर्ल तरीका यह है कि एक ज़न दो बासी रोटीओं को छोटे-छोटे टुकडों में तोड़कर आदी कटोरी दूद में बिवो दें और इसे करीब 30-40 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दें। इसके बाद इसे सुबह खाली पेट जा रात को सोने से पहले खा सकते हैं। इस उपाई से आपका पाचन बहतर होता है और कब जैसी समस्याओं से रहत मिलती है। बासी रोटी का सेवन करने से कुछ लोगों को गैस जा बदहज्मी जैसे समस्याओं हो सकती है। लंबे समय तक बासी रोटी खाने से पोशक तत्वों की कमी भी हो सकती है। और परिवारों के साथ शेर करें ताकि वे भी इस जानकरी का पूरा लाब उठा सके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नए भूले ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो की जानकरी मिलती रहे धन्यावाद